मेडूल 13, Day 6 लेके मैं हादूर हूँ जो कि मेडूल का नेम है प्रपेर, प्रफोर्म और पर्फेक्ट ओके सो यही चीज़ हम सीखने वाले तो प्लीज लास तक बनी रहेगा और विडियो के स्किप मत कीज़ेगा क्योंकि इसी की थुरू आपको पूरे इंफिर्मेशन मिलती जो कि आपके लिए यूसफुल होती है और मैं वही चीज़ करने की कोशिश करती है इसलिए वीडियो डीले हो जाती है मैं ऐसी वीडियो नहीं आपके लिए क्रियेट करती है जो कि आपके लिए वेस्ट हो मैं कोशिश करती है जब भी वीडियो लाओं तो आपके लिए कु first understand that investment in your professional networks can have a positive impact on their jobs okay so one second okay so jitna भी इसमें ये बहुत आया जा रहा आपके स्वेस्वेसर है जितना भी आप अपने प्रोफेशंल नेट्वर्क में इंवस्ट्मेंट करोगे अब यह क्या है इन्वस्ट्मेंट कि जितना फोकस करोगे उतना आपके लिए बेन्फिट रहेगा वह उतना ही आपको इन्पैक्ट मिलेगा यह क्यों इसमें कहा जा रहा है इसलिए कहा जा जैसे आप जितना प्रोफेशन में एक तो अपनी स्किल आपको डवलप करने आप फ्यू में क्यों सिफ इंग्लिश सीखने के लिए आप फ्यू में नहीं हो यह तो आप सबसे बड़ा टूथ है हम फ्यू किल नोटा सिंगल स्किल हर स्किल सिखाते हैं ओके तो यहां पर यह चीज़ सिखाए जाती है तो आप इससे कनेक्ट हो यह आपके लिए प्रोफेशनल के लिए भी पॉजिटिव इन्पैक्ट देता है सेकिंड आप ऐसे परस्टर से कनेक्ट हो जो कि आपके लिए हैलफ नेटवर्क में यानि अपने निटवर्क को जितना झालबामें करेंगे ऊके अच्छा process eleven में गीन होगा उसका अच्छा इंपक्ट आपके प्रोफेशनल एंड जोब employment में पढ़ेगा तो इस चीज़ पर focus जरूर कीज़ेगा ठीक है यह आप समझ गये चलिए आगे बढ़ते कुछ doubt हो तो comment section आप मुझसे पूछ सकते हो वैसे मैंने इसको clear कर दिया है okay second है आपका understand that interview are commonplace and those who are prepared best usually succeed इसमें यह कहा जा रहा है समझें कि interview जैसे कि common सी चीज़े यानि यह कोई वो big scale वो नहीं है कि इन हिंदी में कहेंगे हवा नहीं है sorry for that यह नहीं है एक simple सी चीज़े जैसे आप एक friend के साथ बैठे हो या आप समझें आप आजा कॉलेज हैं आपके कोई senior sir है उनके पास बैठे हो या common friend ऐसे सोचिए कि आपको सिर्फ बात्चित करने है then और यह सोचिए आप free रही है यह कोई big deal नहीं यह खा जारा जितनी आप ज्यादा प्रैक्टिस पर्फेक्ट ने अपने प्रपेर करके रखो कि अपने आपको perfectly देन आप इसमें आपके ज्यादा से ज्यादा आपको स्क्सेज होने के लिए तो इस चीज़ को ध्यान देजिए यह चीज़ में सिखाए जा रिए ओके देन पार्ट बी पर आ जाते हैं पार्ट बी में आपका है job interview rubik system के थुरू आपको इसमें समझाया जाएगा simple है जो best देगा देन उसके four to five point होएंगे आप इसको student two three point उसको दिये जाएंगे यह आप रीड कर लिए जिसको इंप्रूफ्मेंट की ज़रूँ थे इसमें zero to one point उसको दिये जाएंगे तो इसको इसे भी आप इसमें दिया जा रहा है कि educator feedback है scenario आपको दिया जा रहा है इसको आपको read down करना है कि आपको आपको एक group join करना है आपने आपको introduce करना है well as connect with lincoln then उनको message करना है पैनलिस्ट में कि आप उनको remind करना है कि आप एक event में मिले थे किसी person इसमें दिया गया है so उनको आपको offer करना चाहिए और coffee के लिए आप read down कर लिजेगा मैं short में बता रही हू basically कि आपको offer करना है क्योंकि इसमें show करा जा रहा है जहां तक मुझे मेरा idea है कि ताकि वह एक अच्छी company से belong करते हैं इसमें जो भी दिया गया है ठीक है so वह आपके लिए अच्छी opportunity create कर सकते आपको help कर सकते आगे बढ़ने में तो आपको उनको basically इसमें दिया जा रहा है कि उन अपको इंटरेस्ट लेना है और coffee के लिए offer करना है फर्स scenario में इसमें ये दिया जा रहा है okay so network कैसे बिल्ड करना है उसमें यह चीज इसमें आपको show किया जा रहा है फर्स मैंने आपको थोड़ा explain कर दिया बाकि आप रीट कर लिजेगा कि वीडियो काफी लंबी हो जाएगी और स्टूर्स लेना जैसे यह जैसे आर्टिकल्स आते हैं नोट्स आते हैं इंग्लिश में कुछ स्टूजन समझ नहीं पाते हैं क्या उनको आप चाहते हो कि उनक प्रिपेर फोर आ जॉब इंटर्व्यू ओके सो बन तो नाइन स्टेप्स हैं जो कि आपको फॉलो करने हैं ओकि फर्स आपका है फाइनलाइस योर सेल्फ विद जॉब पोस्टिंग यो अप्लाइड फोर जो भी आप जॉब के लिए अप्लाय कर रहे हो पहले इसको फाइन करना है यंदरर्स पॉचाइं जोबी वी कंपनी में अपला ये करने वाले हो उसके ही स्ट्री आपको जाननी है ठाकि लुविव योर् औौर फिंपयरों को प्वेशन अपिकलर्स योर्स आपने फिन्ट्रीविए को ताकि जब भी आप से परसिनल बश्नर इंटरे को उसके बारे में अच्छे से जान्स यानि आपको आए एंड फॉर्थ आपका है प्रैक्टिस आंसरिंग इंटर्व्यू क्वेश्चन विद आफ फ्रेंड ओके गुरुफ को फ्रेंड के साथ आप प्रैक्टिस कर सकते हो इसकी ओके दिन हाव एन इस्प्लेनेशन फॉर एन आप कंपणी के साथ काम क्यों करना चाहते हो वह भी एकस्प्लेंग करना आपको आना चाहिए वह भी इसमें लिखा गया है ओके रेशा जीज नहीं है यह आपको जो पोईंट है वह आपको बता दी है शॉर्ट पॉइंट जो आपको इसको आपको अच्छे से रीड डाउन कर दोगग वार्योव अपस्केर्योव भी एंट यह उन्ट्डियंग2 इन्तर्यूलिज़ इंग्षड़। अन्टेश्टिंग्टिंग। ओर इंट आ उन्टिछ्टिंग। था मिझेश आपकोफ देवित्ट इन्ट इन्ट वीत इन्ट एंट वी कोफिघ जमाट्टिंग। उ murders दोो होडिए जुमनने औी कोडा एलावने से सैंषिर olması. The most effective approach would be to find a mutual connection who could make an introduction for you, z간े अल्टिबर्टेंछाफे एंदेट अ कामेड़ला अल्टिल्टि को दूंते हुनो, प्रेंग अप्रकेश ब्रापन अस्टेंれた Benut the job opening. For example, the job posting might say you need excellent time management skills and close attention to detail. When you get to the interview, you can talk about how you've used those skills in the past. 84W. 2. Research the company and its history. Visit the company website and learn about what they do. Spend some time looking at their past projects, their mission statement, and their history so you can discuss these factors in your interview as needed. Knowing and being able to talk about the company is a great way to show that you care about this job. 62W. 3. Look over your resume and your own qualifications. Make sure you can talk about specific projects or job duties and how they relate to the job you are applying for. You should pay special attention to your skills or qualifications section since that's where you get to talk about why you are a good fit for the job. 56W. Common interview questions 4. Practice answering interview questions with a friend. Holding a mock interview can be helpful in the days before your real one. Ask your friend to sit down with you and ask some questions that your interviewer might ask. If a friend or a loved one isn't available, practice answering commonly asked questions in front of a mirror. 57W. 5. Have an explanation for any gaps on your resume. If you were unemployed for any length of time, your interviewer may ask about it, talk about skills or qualities that you gain during your time off. For example, if you were caring for a sick loved one, you can talk about how it helped you gain perspective on the world. 60W. 6. Play up your strengths. During the interview, you might be asked about what you do well. Try to come up with two to three examples of skills you've used in the workplace that you could transfer to your new job. For example, you could say, my previous role as a customer service representative taught me a lot about communication and the importance of attentive listening. 65W. 7. Explain why you want to work for the company. Your interviewer might ask you what made you apply for the position that you did. You can talk about the company culture, the job position, or your educational background. Try something like, my background is in biology and I've always been interested in animals. When the position for a zookeeper opened up, I knew I had to jump on it. 69W. 8. 9. Talk about how your skills apply to the job. This is another way you can talk about your strengths, but you can make them specific to the job description. Use here examples of things you did in previous workplaces to talk about why you'd be a good fit. For example, you may say, in grade 12, I was also part 72 of the school sports team. Juggling between academics and extracurricular activities taught me to multitask and use my time effectively. I think that I can transfer these skills and do well in your organization. 95W. 9. Think of 2-3 questions to ask your interviewer. At the end of the interview, your interviewer will probably ask if you have any questions for them about the job or the company. You can use the company website and your background knowledge to ask a few questions like, fill circle, what does a typical work day look like? Fill circle, what are the most immediate projects that need to be addressed? Fill circle, what are the biggest challenges that someone in this position would face? 0. 81W. 73. Module 30. 2. Situational areas. चलिए, आप activity book भी देख लाते हैं. Activity book में आपको first आपका है what listing है. यह तो आपको easily आता है. आपको second आपका आजाता है part B में आपका. Part B में आपका. Part B में first आपका है what's the best approaches to networking. Okay. जो आपके scenario में आपने अभी discuss किया है, read किया है. Then उसे related है. Okay. You attend a networking event at a bio conference, big conference. There is a panelist from earlier in the day. Okay. जो अभी हमने discuss किया था scenario उसी से related है. Okay. So, यह आपके easy होगा. तो आपको यहाँ पर उसी से related आपको answer देना है. ठीक है? जो आपने reference book में जो आपने read करा. उसमें हमने जो read करा था. उसी को read करना है दिन उसके बाद आपको यहाँ पर उसका answer लिखना है. So, कितना easy है? आपको पहले reference book read करनी है दिन उसके answer यहाँ पर write down करना है. ठीक है? Second scenario भी यहाँ पर दिया गया है. Okay. इसको भी read down कर लिजेगा. फिर अपना answer यहाँ पर आपको write down करना है. यानि जितने हमने scenario भी read करें थे 1,2,3 ठीक है उसी के यहाँ पर आपको answer देने हैं. पहले उसको read करना है, समझना है, then answer easy हो जाएगा आपको लिखना है. 1,2,3 scenarios है. So, आपको यहाँ पर write down करने हैं. Okay. Then next आपका जाता है, part C में, planflate, my network, आपका network के बारे में आपको write down करना है. यहाँ पर देखे, first में आपको hint दिये गए हैं. Okay. People professional, friends pursuing hotel management, teacher and trainer in the field, career counselor. Okay. यह आपको professional दिये गए हैं. 3, place and location. Location, restaurant, hotel, Lincoln, your school college. Okay. Your school or college, Lincoln, social media. ठीके, तो देखे, आपको example भी दिये गए हैं. इसी example के थुरू आपको यहाँ पर write down करना है. अपने accordingly आपका क्या होगा करें. यह तो आपका friend का है, becoming chef है. हाँ ना? तो आपको क्या बनना है? आपको यहाँ write down करना है. अपना professional क्या है? और आप कैसे उसे, क्या place होने वाली वह यहाँ पर आपको अपने accordingly यहाँ पर write down करना होगा. ठीक है students and learners. I hope आप समझे होंगे. चलिए आप आगे देखते हैं. Students and learners. अब लास्ट आप वीडियो है, quiz on question format. मैंने आपके लिए अल्रेडी prepare करके मैं अल्रेडी रखती हूँ. जिससे आपको help हो जाए, फर्स्ट आप अपने accordingly कीजेगा. ठीक है, कुछ miss out हो जाता है. इस बार आपको थोड़ा जो मैंने write down करके रखा है. मैं पर जादा time नहीं था. तो इसलिए मैंने यहां पर write down करके paste कर दिया. Sorry for that. Next time I will prepare for best. Okay students and learners. I hope आपको यह information useful लगेगी. अगर आपको लगता है, कुछ miss out हो गया, तो मुझे को आप correct कर सकते हो, मुझे suggestion दे सकते हो, कि मैं अभी आपकी तरह learner हूँ, आपको सिखाती हूँ, खुद भी सीखती हूँ. Okay, क्यूंकि आपको सिखाने से मैं भी कुछ ना कुछ सीखती हूँ, मैं भी grow करती हूँ, और ताकि मैं भी backward ना रह जाओ, तो मैं भी आए अपने life में आपके लिए कुछ ना कुछ करती हूँ, ताकि मुझे लगता हूँ, मैं अपने लिए कुछ कर रही हूँ. Okay, so, आपकी help, मेरी help, ऐसी आप भी सोचेगा, वीडियो को स्टूडेंट तक जरूर पहुचाएगा, और नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक लिए टाटा, बाँ बाई